तो एक बार फिर से एक्सेल के रेगुलर टॉपिक से अलग, थोड़ा सा लीक से हटके फिर से हाजिर हूं आप लोगों के सामने excel tips और ट्रिक्स का तड़का लेके। तो आज के तड़के में परोसना चाहता हूं आप लोगों के सामने टॉप 10 Excel Hacks, जिसमें एक से बढ़ के एक उम्दा और बेहतरीन Excel Productivity Tips आप सभी लोगों के सामने रखता हूं। हैक्स नंबर 1 में मेरी रिक्वायरमेंट है कि जैसे मैं यहां पे अगर एंटर प्रेस करता हूं तो करंट सेल जहां पे मेरा है वहां से नीचे की तरफ ऑफ कोर्स जाएगा ही जाएगा, but I want to stay on current cell after pressing enter. तो ऐसे सिचुएशन में मैं एंटर की जगह पे अगर मैं यहां पे यूज करूं कंट्रोल प्लस एंटर, तो क्या हुआ, कौन से सेल पे हैं आप, जिस सेल पे हैं एंटर प्रेस करेंगे तो आप मूव नीचे की तरफ करोगे, लेकिन कंट्रोल प्लस एंटर आपको रिमेन उसी सेल पे रखेगा। हैक्स 2, जब भी मैं किसी फॉर्मूला को लिखता हूं या कुछ टेक्स्ट लिखता हूं और एंटर प्रेस करता हूं तो जो कर्सर के मूव करने का डायरेक्शन है वो किधर की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। मैं ऐसा नहीं चाहता हूं, मैं चाहता हूं मेरे हाथ में कंट्रोल हो। मैं ऐसा क्या कर सकता हूं कि मैं जब भी एंटर प्रेस करूं तो ये मूव डाउन ना होके अप की तरफ हो, राइट की तरफ हो, लेफ्ट की तरफ हो। तो यदि आप कर्सर के मूव का डायरेक्शन या तो डिसेबल करना चाहते हो या सीक्वेंस चेंज करना चाहते हो, ऐसे सिचुएशन में आप जाइए फाइल, आप जाइए ऑप्शंस, और यहां पे ऑप्शंस में जाने के बाद यहां पे मिल जाएगा एडवांस्ड, और यहां पे मिलेगा after pressing enter move selection. ये देख लीजिए, after pressing enter by default down लगा रहता है। मैं चाहूं तो यहां से मैं चेंज कर सकता हूं। मैंने प्रेस कर दिया अप, ओके बटन पे प्रेस, और यहां से अब कुछ भी लिखिए और आपका डायरेक्शन चेंज। ये मेरे पास एक डेटा सेट है, अगर मैंने यहां पे ऑटो सम प्रेस कर दिया और उसके बाद यहां से लेके यहां तक में मुझे उसी फॉर्मूला को पॉपुलेट कराना है, तो fill down control D, fill right control R, ये आपको भली भांत पता है, कंट्रोल आर। बट मेरी रिक्वायरमेंट थोड़ी सी अलग है, जो ड्रैग करना चाहता हूं मैं बॉटम और राइट की तरफ नहीं, ड्रैग अप, ठीक है, और ड्रैग डाउन। ऐसा सिचुएशन हो तो यहां पे मैंने पास कर दिया इक्वल टू सम, और ये रेंज ले लेता हूं मान लो, और एंटर, और मुझे यहां से क्या ऊपर की तरफ लेके जाना है तो सेलेक्ट कर लीजिए ऑल्ट ई आई और यू, ये रहा। सेम कहानी यहां पे मैंने लगा दिया सम, और इस तरीके से सम कर लिया, और अब मैं ये यहां से लेफ्ट की तरफ ड्रैग करना चाहता हूं तो ऑल्ट ई I L, ये रहा लेफ्ट की तरफ।
Now I want to quickly jump to a range, that means मैं यहीं पे रहते हुए कोई रेंज है मेरे पास, डेटा कहीं होगा, यहां है, इस रेंज पे वहीं से क्विकली जंप करके जाना चाहता हूं, तो हम सीधे यहीं से रेंज पास करके सीधे क्विकली वहां पे मूव कर सकते हैं। यहां पे पास कर दीजिए जो उसका रेंज है ई फिफ्टी सेवन से के सिक्सटी एट, इस रेंज में शायद डेटा है मेरा। एंटर प्रेस करके देखिए, ये आपने नेम रेंज जहां पे नेम बॉक्स होता है वहां पे प्रेस किया है, सीधे उसी रेंज पे मूव। अब ये तीन सेल हैं और इन तीन सेल को एक साथ मुझे असेंबल करना था एक ही सेल के अंदर, तो हमने या तो concatenate function, text join, concat या एम परसेंट को यूज करके इसको तीनों को कॉन्कैटनेट कर दिया। इतना काम कर लेने के बाद ये तो हो गया एक अप्रोच, लेकिन इसकी थोड़ी सी और स्पीड बढ़ाना चाहते हैं और शॉर्टकट से काम करना चाहते हैं तो सेलेक्ट कर लिया, यहां पे चले गए, ऑप्शंस में चले गए और मैं चला जाता हूं प्रूफिंग, ऑटो करेक्ट ऑप्शंस, और यहां पे रिप्लेस विद उसी फॉर्मूला को पेस्ट और उसको किसी कीवर्ड से, छोटा सा कोई कीवर्ड ले लीजिए जैसे कंबाइन, उससे उसको कर दिया रिप्लेस, ऐड, ओके और ओके। और अब यहां पे फॉर्मूला नहीं पास करना है, वो जो शॉर्टकट प्रेस किया था क्या कॉम, वो प्रेस करना है और प्रेस करना है एंटर। ये रहा आउटपुट आपके सामने। ये मेरे पास डेटा है, इस पे मैंने ऑल डी एफ एफ फिल्टर लगा दिया और फिल्टर लगाने के बाद मान के चलते हैं इसमें से मैंने सिर्फ फिल्टर कर लिया ए को और सेकंड फिल्टर लगा दिया जिसकी वैल्यू 40 से या 50 से ज्यादा हो, ग्रेटर देन मान के चलते हैं 42, एंटर। तो इस तरीके से दो फिल्टर लग चुका है। और अब मैं फिल्टर हटाना चाहता हूं, लेकिन जो मेरा करंट सिलेक्शन है डी कॉलम, इसमें से सिर्फ इसका जो ये अमाउंट वाला है ये फिल्टर नहीं हटना चाहिए। तो आपको क्या करना होगा, जहां से फिल्टर हटाना है जिस कॉलम में से उसके बेस फील्ड पे पहुंच जाइए और ऑल्ट के साथ डाउन एरो और clear C, alt down arrow C clear. यहां पे मैंने लिख दिया मार्च या अप्रैल का एपीआर, मैं जानना चाहता हूं ये कौन से मंथ है। मार्च में दिखाना चाहिए 3 और अप्रैल में दिखाना चाहिए 4। मैं ऐसे मंथ जानना चाहता हूं, तो आपको क्या पास करना है, इक्वल टू फंक्शन मंथ और सीरियल नंबर में मैं पास कर देता हूं मार्च। आप मार्च पूरा भी लिख सकते हैं या एम ए आर भी लिख सकते हो, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। एंड 1 ब्रैकेट बंद एंटर 3। उसी तरीके से मंथ, ये रहा सीरियल नंबर में पास कर दूंगा मैं A P R and 1 bracket बंद एंटर 4। तो किसी भी टेक्स्ट को आप आज अ मंथ नंबर शो करा सकते हो इस तरीके से। Now I want to delete all non formula cells. यहां पे सारे सेल में फॉर्मूला लगे हुए हैं, कुछ सेल आपको ऐसे भी दिख रहे होंगे जिसमें फॉर्मूला नहीं लगे हुए हैं। सेलेक्ट कर लिया और कंट्रोल जी स्पेशल में चले जाएं और यहां से आपको क्या सेलेक्ट करना है, यहां से सेलेक्ट करना है कांस्टेंट, ठीक है, और ओके बटन में प्रेस। किसको सेलेक्ट कर लिया उसने, सिर्फ और सिर्फ जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको सेलेक्ट कर लिया। और उसके बाद यहां पे कंट्रोल और माइनस का साइन, ठीक है, और shift cell up, okay button पे प्रेस, वो सेल आपका हट गया।
यहां पे मेरे पास इनवॉइस नंबर का लिस्ट है और यहां पे अगर मैं सीरियल नंबर जनरेट करता हूं और अगर मान के चलते मैं मैनुअली लिख दे रहा हूं तो भी कोई दिक्कत है नहीं होना चाहिए, लेकिन दिक्कत होगा। अगर मान के चलते हैं इस डेटा पे मैंने फिल्टर लगा दिया और ये डेटा फिल्टर करके अब ओके किया, सीक्वेंस रहा या हट गया? वन थ्री फाइव सिक्स ना, गलत। मतलब मैं चाहता क्या हूं, सीरियल नंबर का जो लिस्ट है वो फिल्टर लग जाने के बाद भी चेंज नहीं होना चाहिए। यहां पे वन, यहां टू आ जाना चाहिए था, थ्री फोर फाइव सिक्स, सीक्वेंस वही रहना चाहिए, वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, करके देखते हैं। तो ये सीरियल नंबर जनरेट करने के लिए एक बहुत ही प्यारा सा फंक्शन पास करेंगे, इक्वल टू subtotal. ठीक है, और यहां से ले लेता हूं मैं काउंट ए थ्री नंबर, ठीक, कॉमा रेंज में कुछ नहीं करना है, वहीं से वहीं तक का रेंज, इधर वाले को कर दिया आपने फ्रिज और ब्रैकेट बंद, एंटर। अब बोलो सर सीरियल नंबर तो मैंने इससे पहले भी बनाया था, तो फर्क क्या है दोनों में? फर्क है, बहुत मेजर फर्क है। यहां से अब आप फिल्टर करिए डेटा को, ठीक है, ओके बटन में प्रेस, लेकिन सीक्वेंस वही one two three four five six seven, ठीक है, मतलब फिल्टर डेटा पे कोई सीक्वेंस चेंजेस नहीं आया। इसी डेटा के क्लोन, इसका एक इमेज क्रिएट करना चाहता हूं, तो आप लोगों के पास एक्सेल में एक हिडन फीचर है कैमरा टूल इन एक्सेल। ठीक है, यहां पे मैं कैमरा टूल को यूज करके दो तरीके से दिखाना चाहूंगा। सबसे पहले आप क्विक एक्सेस टूल बार पे चले जाइए और यहीं से चले जाइए मोर कमांड और यहां पे ऑल कमांड्स, और यहां पे कहीं ढूंढिए तो जरा कैमरा, ये मिल गया हमें कैमरा, इसको उठाया आपने और उठा के ऐड कर दिया। ठीक है, ओके बटन पे प्रेस। उसके बाद इसको कर लिया आपने सेलेक्ट और किस पे प्रेस, इस कैमरा पे प्रेस, और आपको जहां पे रखना है वहां पे जाके कर दीजिए क्लिक, चाहे वो सेम सीट में भी, ये देख लीजिए, या सेलेक्ट कैमरा पे क्लिक, वो नए सीट में भी हो सकता है, किसी डिफरेंट सीट में, वहां पे जाके क्लिक, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसी का लिंक यहां पे क्रिएट। साथ के साथ इसका बेनिफिट ये कि यहां पे कुछ भी चेंजेस होंगे तो इस वाले सीट में भी चेंज होंगे। देख लीजिए हो रहा है चेंज, कुछ भी चेंज करके देखिए, कलर लगा के देखिए, फॉर्मेटिंग करके देखिए, जो भी आप काम करोगे वो वहां पे भी अप्लाई होगा। है एज इट इज क्लोन बना दिया। साथ के साथ यही जो कैमरा टूल यूज करके कर रहे हैं, इतना कष्ट काटने की भी जरूरत नहीं है, एक दूसरा तरीका भी अवेलेबल है, इससे भी आसान। कैमरा टूल उसको छोड़िए और यहीं से कॉपी कीजिए, कर्सर यहां रखिए और ये जो पेस्ट है इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक और यहां पे देखिए लिंक्ड पिक्चर, उसी पिक्चर से लिंक कर दिया और ये दिख रहा है एज ए इमेज, बट ये स्टैटिक नहीं डायनामिक इमेज है। मतलब आप यहां पे कुछ भी चेंजेस करते हो तो वो चेंजेस आपको यहां पे भी दिखेगा। समझ में आया? और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इंटरेस्टिंग भी लगा होगा और कई सारे इसमें से यूजफुल भी लगे होंगे। इसी तरीके के Excel Hacks को लेके आप लोगों के सामने बीच-बीच में मैं जरूर आता रहूंगा। इसी उम्मीद के साथ अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके किसी न किसी बेहतरीन कंटेंट के साथ, सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों के बेहतर कल के लिए। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।